24वां, इसका जवाब दीजिएगा आप लोग, ठीक है ना? क्या यीशु ने कहीं भी कभी भी अपने चेलों को अन्य भाषा में प्रार्थना करना सिखाया था? मेरा क्वेश्चन है आपसे।
क्या कभी प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को प्रार्थना करने सिखाया था? भाई आपका बाइबल स्टडी कमज़ोर हो चुका है, वो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। <clears throat> आपको वापस रिन्यू करना पड़ेगा। उम्र जैसे बीतते चले जा रहा है, आपका याददाश्त चले जा रहा है, आपका याददाश्त कम होते जा रहा है। मरकुस की किताब अध्याय 16, मरकुस की किताब अध्याय 16 और वचन 17 लिखा है ऐसे, विश्वास करने वालों में चिन्ह होगा कि वो मेरे नाम से दुष्टात्मा को निकालेंगे, नई नई भाषा बोलेंगे, नई नई भाषा बोलेंगे। They will speak in new tongues. यहाँ पर नई नई है, नया नया भाषा है मतलब, लेकिन जब आप इसको इंग्लिश में पढ़ोगे तो यहाँ पर लिखा है न्यू टंग्स, नई भाषा। ठीक है, नई भाषा लिखा है ना यहाँ पर, तुम बोलो ये करके, यानी यीशु मसीह उनको ऑलरेडी ट्रेन कर रहा था कि होगा ये, जो मेरे नाम पर विश्वास कर रहे वो नई भाषा से बोलेंगे। अब और कितना क्लियर स्क्रिप्चर चाहिए आपको? फिर आप बात करोगे कि यीशु ने क्यों कभी अन्य भाषा में बातें नहीं की। भाई यीशु को ग्रोथ की जरूरत नहीं, वो ऑलरेडी स्पिरिचुअल ग्रो हो चुके थे, उनसे ज़्यादा कोई स्पिरिचुअली ग्रो हो नहीं सकता है। और अन्य भाषा हमारे स्पिरिचुअल ग्रोथ के लिए, हमारे उन्नति के लिए है, ताकि हम उन्नति खुद का करें और फिर हम दूसरों का उन्नति करवाएं। अगर आप उन्नति नहीं करोगे, आप दूसरे का उन्नति कैसे करवा सकते हो? थोड़ा सा तो दिमाग चलाओ, थोड़ा सा तो दिमाग लगाओ, कभी तो बुद्धिमत्ता की बातें करो। हमेशा ऐसी बातें करते रहोगे क्या?